तो हम वृषभ लगन के विभिन्न भाव में rahu mahadsha की बात कर रहे हैं और इस वीडियो में जानेंगे वृषभ लगन के अगर 7वें भाव में आपका Rahu स्थित है वृश्चिक राशि में और अगर आपको इस प्रकार के Rahu की महादशा आ जाती है तो Rahu अपनी महादशा में क्या-क्या रिजल्ट आप लोगों को दे सकता है। Rahu अगर सप्तम भाव में बैठा है वृषभ लगन में तो 8 नंबर राशि में बैठा है। 8 नंबर राशि में जब भी Rahu बैठता है, यहाँ Rahu काफ़ी सारे शॉर्ट टूर, काफ़ी सारी आपको मेहनत करवाएगा और बहुत सारी बार आपको इवन विदेश यात्रा या बहुत ज़्यादा फालतू की मेहनत देखने को मिल सकती है अपनी लाइफ में। तो ऐसा जातक बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होगा अपनी डेली लाइफ से भी, अपने रूटीन से भी और अपनी एक ट्रैवल जो वो करेगा उससे भी काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी जातक को आएगी। अब ये Rahu आपके जीवन साथी की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। यहाँ पर जीवन साथी का जो करेक्टर है काफ़ी मिस्टिक हो सकता है। जीवन साथी के साथ आपकी एक अच्छी बॉन्डिंग नहीं बनेगी, कुछ ना कुछ बहुत ज़्यादा सीक्रेट नज़र आता है, कुछ ना कुछ बहुत ज़्यादा मिस्टिक नज़र आता है आपके जीवन साथी के रिलेशनशिप को लेके और आपके रिलेशनशिप को लेके कहीं ना कहीं। तो कुछ बहुत ज़्यादा पर्दे के पीछे चल रहा है, जैसे कोई बहुत ज़्यादा गहरा सेक्सुअल रिलेशनशिप चल रहा है या कोई किसी के साथ एक अच्छी बॉन्डिंग चल रही है या किसी के साथ हो सकता है बिजनेस में पार्टनरशिप हो, तो बहुत ज़्यादा गहरा वहाँ पर एक बॉन्ड क्रिएट हो जाता है। तो ये स्थिति में कहीं ना कहीं Rahu अनएक्सपेक्टेड चीज़ें देता है। अब ये Rahu आपको सडनली डिवोर्स का कारण बन सकता है सप्तम भाव में अगर है तो। अगर Jupiter का एस्पेक्ट हो इस प्रकार के Rahu पर तो भी इस प्रकार के चांस बनेंगे, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे चार्ट में देख के ये पाया कि यहाँ पर Rahu पर आपको ट्रस्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और जब आप एक बार मैरिज कर लेते हैं उसके बाद आपका पार्टनर तुरंत बदल जाता है। तो आप ये नहीं पहचान सकते या ये पता नहीं लगा सकते कि कब आपका पार्टनर बदलेगा, कब क्या होगा, ये आपको खुद को पता नहीं रह सकता। और फिर आपके लगन में Ketu भी है। लगन में Ketu होने की वजह से आपको वास्तविकता अपनी खुद की ही पता नहीं चलती, तो आप अपने जीवन साथी की वास्तविकता का कैसे पता लगा लोगे? आप सिर्फ एक आइडिया लगा सकते हो, आप कुछ सोच सकते हो, अपना एक पर्सनल विचार सोच सकते हो, बाकी आपको पता लगाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। हाँ, इतना ज़रूर है कि जो सामने वाला होगा पर्सन, जो आपका पार्टनर होगा या जो भी लोग आपकी लाइफ में आपके सामने आएंगे, वो ज़रूर आपको ईजिली पहचान लेंगे। यहाँ बैठकर सप्तम भाव में Rahu अपनी महादशा में आपके करेक्टर को भी कभी-कभी ख़राब दिखाता है। हालांकि आपका करेक्टर ख़राब होता नहीं है, बट Rahu आपके करेक्टर को ख़राब करने का काम करता है। आपको गंदी संगत में, गलत संगत में, स्मोकिंग वगैरह करवाने, ये सब की तरफ लेकर जाता है। ऐसा Rahu फाइनेंस को लेके और धन को लेके बहुत ज़्यादा गहरी इच्छाएं देता है। कभी-कभी आपका जो जीवन साथी होगा वो धन संबंधी स्थितियों में आपको नुकसान पहुंचाएगा, वो आपको किसी भी तरीके से अपनी बातों में फंसाएगा या धन का लालच देगा, या कोई भी बिजनेस है तो बिजनेस में आपको आपका जो पार्टनर होगा वो लालच देगा। यानी पार्टनरशिप का बिजनेस हो या मैरिड लाइफ हो, किसी भी प्रकार से Rahu यहाँ उतने अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाएगा।
अब हो सकता है कुछ एक दो कुंडली में अगर राहु ने अच्छे रिजल्ट दे दिए हों तो उसके बेस पे तो हम ये नहीं कह सकते कि हमारी बात पूरी ही गलत है। तो यहाँ राहु जो बैठा है, ये राहु बहुत ज़्यादा मिस्टिक है, बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है, तो यहाँ काफ़ी अलर्ट रहने की ज़रूरत है आप लोगों को। अब ज़रूरी है कि राहु की महादशा आपको कब आ रही है। राहु की महादशा हो सकता है कि जीवन के शुरुआती समय में आ रही हो, या आपको मिड एज में आ रही हो, या लेटर एज में आ रही हो। यही तीन मुख्य फेज हो सकते हैं आपके लाइफ के। अगर शुरुआती समय में आ रही हो तो ये काफ़ी बार आपको डिफ़िकल्टी देगा लोगों को फेस करने में। काफ़ी बार लोग आपकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे और आप अपनी काबिलियत को बहुत ज़्यादा नहीं पहचान पाएंगे। अब आप वास्तव में कौन हैं, आप में क्या काबिलियत है, आप क्या कुछ कर सकते हैं, ये सब में राहु आपको एक बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी देगा। फिर राहु अगर आपको मिड एज में ऐसी महादशा में आ जाता है तो यहाँ राहु कुछ हद तक धन संबंधी मामलों में आपको बेहतर रिजल्ट दे सकता है। अगर आपने कोई अपना खुद का काम किया, कोई बिजनेस किया, या फॉरेन टूर किया, या फॉरेन जाके कोई भी कैरियर से रिलेटेड काम किया, तो राहु आपके लिए फेवरेबल रिजल्ट रहेगा। लेकिन आठ नंबर राशि में जब भी राहु बैठता है, यहाँ राहु लॉस करवाने के लिए ज़्यादा जिम्मेदार होगा कभी-कभी, तो ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। साथ ही ऐसा राहु कैरियर को डिस्टर्ब करने का काम करता है। अगर आपने मान लीजिए इस प्रकार के राहु की दशा में शादी कर ली तो आपका कैरियर भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब होगा शादी के बाद कभी-कभी। अब ये राहु क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है, काफ़ी मिस्टिक है, तो राहु आपको काफ़ी सारे ऐसे कड़वे अनुभव देगा जिस प्रकार के अनुभवों की ऐसे अपेक्षा आपने राहु से नहीं की होगी, तो आपको ये सब देखने को मिला होगा। अब यहाँ आपकी इमेज की बात आती है, लोगों के सामने आप आते हैं तो ये सप्तम भाव है, ये आपकी पब्लिक जो आपके सामने आती है, जो भी कोई व्यक्ति आपसे बात करता है फेस टू फेस, वो भी एक तरीके से सप्तम भाव से ही जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आपके सामने आता है, आपको किसी भी प्रकार का लालच दे रहा है, या आपको बातों में फंसा रहा है, या आपके साथ मीठी मीठी बातें कर रहा है बिल्कुल, और आपको सच नहीं बता रहा एक्चुअल में, लेकिन वो जो बता रहा है वो आपको एकदम सच लग रहा है, तो यहाँ काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी उत्पन्न होती है। फिर इस प्रकार का राहु है वो आपको आपकी एक सेल्फ एक इमेज क्रिएट करने, एक अच्छी इमेज क्रिएट करने, लाइफ में काफ़ी पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने में भी काफ़ी ज़्यादा अवरोध उत्पन्न करता है। हालांकि एक्सपेक्टेशन के मामले में ऐसा राहु बहुत अच्छे रिजल्ट लेकर आएगा, एक्सपेक्टेशन बहुत सारी दे देगा आपको, लेकिन क्या वो पूरी होंगी? वो वास्तविकता में पूरी नहीं होती है, बल्कि आपको राहु जलाने का काम करता है, एक ईर्ष्यालु पर्सन बना देता है, एक बहुत ज़्यादा ऐसा पर्सन बना देता है जो अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए कुछ भी करेगा। तो ऐसा राहु मल्टीपल रिलेशनशिप में आपको लेकर जा सकता है। आपके रिलेशनशिप में धोखे बहुत ज़्यादा होंगे, आपके बहुत ज़्यादा सीक्रेट रिलेशनशिप बनेंगे और आपके जीवन साथी का भी कुछ ऐसा ही चांस बन सकता है। अब एक ही मामले में सिर्फ ये राहु आपको ज़्यादा अच्छे और सबसे अच्छे रिजल्ट दे सकता है, वो है आपका पर्सनैलिटी। पर्सनैलिटी को बहुत अच्छा दिखाता है क्योंकि शुक्र का घर है आपके लगन, और लगन शुक्र का घर होने की वजह से ऐसा जो जातक होगा वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिखेगा, तो आपको फिल्म इंडस्ट्री में या कोई भी गायन, सिंगिंग, डांसिंग वगैरह में ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी लाइफ में मिल सकती है। साथ ही एक अच्छे क्रिएटर के रूप में आपको ऐसा राहु उभार सकता है जीवन में। अब यहाँ राहु अगर शुक्र से संबंध बना रहा हो तो धन को लेकर काफ़ी बार अनसर्टेनिटी या बहुत सारी ऐसी स्थितियाँ जहाँ पे आप वास्तविकता में क्या आगे करने वाले हो, कैरियर को लेकर बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी उत्पन्न करता है। फिर हम इनकी दृष्टियों की बात करें तो दृष्टियों की अगर यहाँ बात करें तो सबसे पहले जो दृष्टि पड़ेगी इलेवेंथ हाउस पे पड़ेगी। इलेवेंथ हाउस पे जब दृष्टि पड़ेगी तो जातक का फ़ायदा उसके नेटवर्क वाले उठाएंगे, उसको किसी भी प्रकार से चीट करेंगे, दोस्ती में उसके साथ चीटिंग होगी हर प्रकार से। तो आपको यहाँ काफ़ी अलर्ट रहने की ज़रूरत है। आपको एक किसी को भी पैसा उधार नहीं दे, वरना आपका पैसा लौट कर कभी भी वापस नहीं आएगा। और सामने वाला व्यक्ति जो आपके सामने आता है वो एक अलग ही आवरण ओढ़े रहता है। जब भी राहु सप्तम में हो तो अपनी महादशा में वो आपको इस प्रकार से दिखाएगा किसी भी सामने वाले पर्सन को, बट वास्तव में आप उस आवरण को, वो छाया रूपी आवरण को नहीं पहचान पाते और वो व्यक्ति काफ़ी डुअल पर्सनैलिटी वाला हो सकता है, वो समय आने पर बदल जाएगा, आपको धोखा दे देगा, इस प्रकार का हो सकता है। तो राहु की दशा में ऐसा नहीं है कि आप अपने नेटवर्क को सीमित करोगे तो ज़्यादा बेहतर है, बल्कि आप अपना नेटवर्क ज़्यादा बढ़ाओगे तो ज़्यादा अच्छा है। बट आप किसके साथ कैसे डील कर रहे हो, आप लोगों के साथ कैसे डीलिंग कर रहे हो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर राहु इलेवेंथ हाउस को देखने की वजह से धन संबंधी मामलों में फ़ायदा अवश्य देगा आपको, भले ही थोड़ा दे चाहे ज़्यादा दे। फिर अगर Jupiter का संबंध राहु से बन रहा हो तो यहाँ पर मैरिड लाइफ को लेकर फिर भी उतने अच्छे रिजल्ट नहीं आएंगे, बाकी धन संबंधी मामलों में या नेम फेम के मामले में काफ़ी अच्छे रिजल्ट आ जाएंगे। फिर यहाँ यह भी दिखाता है अगर Jupiter का संबंध है तो आपका जो जीवन साथी है वो काफ़ी आध्यात्मिक हो सकता है, काफ़ी हिडन पर्सनैलिटी वाला हो सकता है, काफ़ी विद्वान हो सकता है, पढ़ा लिखा हो सकता है। फिर राहु लगन को देख रहा होता है, लगन को देखने से व्यक्तित्व को काफ़ी करिश्माई बनाता है, धन को लेकर या रिश्तों को लेकर जातक को बहुत ज़्यादा बड़ी इच्छाएं देता है। ऐसा राहु पब्लिक में बहुत अच्छा नेम फेम दे सकता है। फिर राहु यहाँ से थर्ड हाउस को देखेगा। थर्ड हाउस को राहु देखने की वजह से काफ़ी सारे ट्रेवल कराएगा और इवन शादी के बाद भी आपके काफ़ी सारे ट्रेवल होने के चांसेस बनेंगे। अगर आपने कोई भी अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया, कोई भी इस प्रकार का खुद का कार्य स्टार्ट कर लिया, उसकी वजह से भी काफ़ी बार आपको ट्रेवल करना पड़ेगा। तो ऐसे जो जातकों की इच्छाएं हैं काफ़ी बड़ी बड़ी हो सकती हैं राहु की दशा में, जैसे कि वर्ल्ड वाइड टूर करना, बड़े बड़े कोई भी ऐसे लंबे लंबे टूर करना, जहाँ पे आप एक मौज मस्ती के रूप में मतलब देख रहे हो टूर को और एक एंजॉय करने के लिए, लाइफ को एंजॉय करने के लिए जा रहे हो, ना कि कुछ सीखने के लिए या कुछ अपना खुद का नया करने के लिए। तो ये कुछ रिजल्ट रह सकते हैं। अब देखिए ऐसा राहु अगर आपको लेटर एज में आता है, ये तो मिड एज में लगभग रिजल्ट रहेंगे। अगर लेटर एज में आता है तो रिश्तों को लेके काफ़ी चुनौतियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। ऐसा राहु आपको बार बार गलत डिसीजन करवाता है और भ्रमित काफ़ी ज़्यादा करेगा। हेल्थ को लेके काफ़ी चुनौतियाँ आएंगी लेटर एज में। तो ये कुछ रिजल्ट हैं जो राहु अपनी महादशा में आपको वृषभ लगन में जब वो सप्तम में हो तो दे सकता है। फिलहाल वीडियो में इतना ही।